नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज है क्लास नंबर टेंथ। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो छात्र हैं जिनकी परीक्षा यानी कि सेशन 2021 और 22 के सेशन में होने वाले जिन भी छात्रों की, चाहे वो कॉलेज के छात्र हो चाहे यूनिवर्सिटी के हो, उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में पिछले कई सालों में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं वही मैं आपको लोगों को बताने वाला हूं, जो कि आने वाले आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे ये सारे क्वेश्चन। यानी कि सेशन सेमेस्टर वाले या फिर वार्षिक वाले जो भी परीक्षाएं होने वाली हैं 21 और 22 में, उन छात्रों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान से समझेंगे एक एक क्वेश्चन, अगर आप ध्यान समझेंगे और उसका आंसर क्वेश्चन के साथ उसका आंसर मैं भी बताऊँगा, अगर आप समझेंगे तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो से जो भी मैं क्वेश्चन बताने वाला हूँ वो आपके 2-4 नंबर के तो कंप्लीट ही हो जाएंगे। चलिए बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बताते हैं कौन सी क्लास की ये बात हो रही है। यानी कि इस वीडियो में हम बात करेंगे बीए की जो हिंदी के जो छात्र हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में BA Hindi first model question paper है। यानी कि जो इस वीडियो में हम बात करेंगे वो बीए के पार्ट 2 होते हैं, यानी कि पार्ट 1 पार्ट 2 दो पेपर होते हैं। तो पार्ट 1 के बारे में बात करेंगे, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, पिछले, अ, जो क्लासेस छूट गई हैं एक दो, उसके लिए मैं सॉरी चाहता हूं, क्योंकि मैं थोड़ा अर्जेंट वर्क में बिजी था, पर्सनली वर्क में, इसलिए वीडियोज़ नहीं आ पाई, यानी क्लास छूट गई, तो मैं फिर से अटेंड कर रहा हूँ, पुनः आ गया हूँ, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं। और इस चैनल के माध्यम से सभी यूनिवर्सिटी और सभी कॉलेज छात्रों के सभी सब्जेक्ट के B A B S C B com सभी मॉडल क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड किए जाएंगे, बस आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा। तो बात करेंगे बी ए फर्स्ट, जो फर्स्ट पेपर है उसके बारे में। लिखा है कि पहला क्वेश्चन और आंसर भी बताएंगे और टॉप लेवल के क्वेश्चन ध्यान समझिएगा। लिखा है कि भक्तिकाल की समय सीमा का निर्धारण कीजिए। तो भक्त इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा अगर ऑब्जेक्टिव, अ, क्वेश्चन पेपर आएगा तो, ठीक है, यानी फर्स्ट ईयर वाले में तो कंफर्म आए, आना ही आना है, ठीक है। अ, ऐसा क्वेश्चन होगा, उसमें चार ऑप्शन दिए रहेंगे। ऑप्शन एक रहेगा संवत चौदह सौ, अ, चौदह सौ से चौदह सौ अस्सी, और संवत बी नंबर है चौदह सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ, सॉरी, सत-, तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ, और संवत तेरह सौ पचास से सोलह सौ और चौदह सौ बयालीस से पंद्रह सौ पचास। तो इस तरह के ऑप्शन आपको दिए जाएंगे। हो सकता है इनमें से दूसरे ऑप्शन आ जाए, लेकिन जो आंसर होगा यानी कि जो राइट आंसर होगा वो ज़रूर लिखा होगा। तो बर-, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि भक्ति काल की जो समय सीमा का निर्धारण किया गया है वो किया गया है 1375 से 1700 के बीच में, यानी कि भक्ति काल के समय सीमा का जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ध्यान समझिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ही टॉप लेवल का है, एग्जाम में कई बार पूछा भी जा चुका है और आने की संभावना भी है, ठीक है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि सूरदास जी किस महाकवि के वंशज माने जाते हैं? रहीम दास के, तुलसीदास के, कबीर दास के, चंद्र बरदाई के। तो सूरदास जी सूरदास जी किस महाकवि के वंशज माने जाते हैं? तो ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं, तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चंद्र बरदाई। दोस्तों इस वीडियो में राइट आंसर चंद्र बरदाई हो जाएगा डी नंबर। इस वीडियो में जो क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं आप सभी को मालूम है कि फर्स्ट पेपर में तुलसीदास, रहीम दास, सूरदास और भी बहुत सारे कवि हैं और रीतकाल और भक्तिकाल के बारे में इसमें क्वेश्चन इंक्लूडेड होते हैं पेपर फर्स्ट में हिंदी में। तो इस वीडियो में जो हम बात कर रहे हैं वो भक्ति काल से संबंधित क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा, भक्ति काल से। ओके, अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से भंवर गीत के रचयिता कौन थे? नंबर एक गुलाब राय, रहीम दास, नंद दास, मीरा। तो निम्न में से जो भंवर गीत के रचयिता थे वो थे श्री कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, नंददास जी थे, इसलिए राइट आंसर हम क्लिक करेंगे सी नंबर पे। जो भी क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट लगे, हालांकि सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन भी कर सकते हैं, इसकी शॉर्ट भी ले सकते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि किस कृष्ण भक्त ने बारह ग्रंथों की रचना की थी? बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है, तो ध्यान समझिएगा। रसखान, मीरा, ध्रुवदास, नंददास। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। नंददास कृष्ण भक्त ने बारह ग्रंथों की रचना की है, राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में मीराबाई की भक्ति किस प्रकार की है? प्रेम भाव है, मधुर भाव है, दास्य भाव है, इनमें से कोई नहीं। ये भी बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जो मीराबाई की जो भक्ति है वो मधुर्य भाव है, यानी कि बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। क्लिक करिए बी पे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नंददास की सर्वश्रेष्ठ कृति कौन सी है? बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन है, यानी कि सर्वश्रेष्ठ कृति की बात हो रही है नंददास जी की। मान मंजरी, रस मंजरी, रास पंचाध्यायी और डी नंबर उपरोक्त में से सभी। तो छः नंबर जो है उस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रास पंचाध्यायी, यानी कि सी नंबर पे क्लिक करेंगे, टिक करेंगे। ओके, ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यानी कि सात नंबर, भ्रमर गीत में कौन सा रस है? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन, ये भी एग्जाम में कई बार ये भी आ चुका है। भ्रमर गीत में कौन सा रस है? वियोग श्रृंगार, शांत, वात्सल्य और संयोग श्रृंगार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी सात नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वियोग, ठीक है, श्रृंगार, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों मैं ज़्यादा टाइम आप लोगों का वेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे मालूम है आपके पास ज़्यादा टाइम है भी नहीं, और ज़्यादा टाइम की वीडियो बनाने में आप लोग को बोरिंग भी फील होता है, इसलिए मैं शॉर्ट यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन और कम समय में आप लोग को जानकारी दे दूं, जिससे आप लोगों को आसानी से समझ में भी आ जाए और आपका जो क्वेश्चन है वो भी कंप्लीट हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा कवर होते रहें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कवित्व रत्नाकर किसकी रचना है? नाभादास, देव, सेनापति, भूषण। तो कवित्व रत्नाकर जो है वो है सेनापति की रचना, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
लिखा है कि वाल्मीकि रामायण का हिंदी अनुवाद किसकी कृति है? रहीम दास, कबीर दास, विष्णुदास, नाभादास। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा, आपके एग्जाम में आ भी सकता है इस बार, ठीक है। तो क्वेश्चन को समझिएगा, यहाँ पर पहले ये मत कर लीजिएगा कि जो वाल्मीकि जी हैं वो उन वाल्मीकि जो रामायण हिंदी में अनुवाद किया है वो बहुत सारे आप कह सकते हैं कि बहुत सारे छात्र कहेंगे, जैसे इस तरह का क्वेश्चन आ जाए और इसमें ऑप्शन दे दिया जाए तुलसीदास, तो बहुत सारे छात्र तुलसीदास को ही सिलेक्ट कर लेंगे, लेकिन क्वेश्चन को समझिएगा इसमें क्या कहा गया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी विष्णुदास, ठीक है। हिंदी में अनुवाद किसकी कृति है, कृति की बात हो रही है, ठीक है, विष्णुदास। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से आलवार भक्तों की संख्या कितनी है? तो आठ, बारह, सात, पंद्रह। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पे क्लिक करेंगे, यानी कि बारह। ओके, अगला क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सा संत काव्य से संबंधित नहीं है? सॉरी, निम्न में से कौन सा शब्द संत काव्य से संबंधित नहीं है? मारिफत, नाद, समाधि, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर मारिफत। ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। अगला क्वेश्चन है कि संत काव्य में किस रस की प्रधानता है? विभित, शांत, वीर, श्रृंगार। तो संत काव्य में जो रस की प्रधानता है वो है शांत, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है अगला क्वेश्चन कि निम्न में से कौन संत नहीं है? दादू दयाल, कबीर, मीराबाई, सुंदरदास। तो निम्न में से जो संत नहीं है वो है मीराबाई, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा कि कृत कृत्तिवास रामायण किस भाषा में है? बंगला, हिंदी, तमिल, मराठी। ये भी बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में पिछले पिछले से पिछले साल में आया था, यानी कि लॉकडाउन से जब नहीं लगा था तो उसके पहले वाले एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ था। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए, ए पे क्लिक करेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा है। अगला क्वेश्चन है इसमें कि नल दमयंती, ओके सॉरी नल दमयंती आख्यान किस ग्रंथ में है? रामायण में, कृष्ण लीला में, महाभारत में, वेद में। तो ये भी टॉप लेवल का ही क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नल दमयंती आख्यान, वो महाभारत में है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, सी पे क्लिक करेंगे। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि साकेत किसकी रचना है? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन, आप सभी को मालूम ही होगा इसका आंसर। महा महादेवी वर्मा, महावीर प्रसाद और सी नंबर निराला और डी नंबर मैथिली शरण गुप्त। तो साकेत वो मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि रामावत संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? प्रवर्तक कौन थे? रामानंद, कबीर, अज्ञेय, रहीम। तो रामावत संप्रदाय के जो प्रवर्तक थे वो थे रामानंद जी, ठीक है, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि निम्नलिखित में से रामाष्टयाम के रचयिता कौन है, यानी कि कौन थे, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, भी आ जाएगा तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा मिसटाइप हो जाते हैं या फिर कभी घुमा फिरा दिए जाते हैं। तुलसीदास, रसखान, कबीरदास, अग्रदास। तो 18 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अग्रदास। टिक करिए। अगला क्वेश्चन है कि अंगद पैज किसकी रचना है? ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं, ईश्वर चंद्र, राम सिंह, ईश्वरदास, राघवदास। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 19 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ईश्वरदास। हम क्लिक करेंगे सी नंबर पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस पुराण पुराण में राम कथा का कुछ अंश है? वायु पुराण, भगत पुराण, सॉरी भागवत पुराण, विष्णु पुराण, इनमें से सभी। तो निम्न में से रामकथा का जो कुछ अंश है वो कहा जा रहा है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जा रहा है इनमें से सभी, यानी कि वायु पुराण में भी है, भा, भागवत पुराण में भी है, ठीक है, और विष्णु पुराण में भी है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा कि रामानंद के गुरु का क्या नाम था? नर हरिदास, तुलसीदास, कबीरदास, राघवानंद। तो रामानंद जी के गुरु का जो नाम था, रा, रामानंद के गुरु का नाम जो था वो था राघवानंद, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन है, ठीक है, आपके एग्जाम में आ भी सकता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, यानी कि 22 नंबर क्वेश्चन लिखा है कि भास्कर रामायण किस भाषा में लिखा गया है या फिर लिखी गई है। बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में आ सकता है। ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो मैं फाइनली बता देता हूँ, तेलुगु में, ठीक है, तेलुगु में लिखा गया है, सी नंबर राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अष्टछाप में कितने कवि हैं? अट्ठासी, अट्ठारह, आठ, अट्ठावन। ये भी बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है आपके एग्जाम में, यानी कि अगर 20 सालों से एग्जाम चल रहे हैं बी.ए हिंदी के, तो उसमें से मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि 16 बार एक 16 बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, यानी कि 16 सालों में लगातार, यानी कि बीच बीच में एक साल गैप करके लेकिन पूछा ही गया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अष्टछाप में जो कवियों की संख्या है वो है 8, इसलिए सी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि रामकथा का मार्मिक प्रसंग कौन है? ताड़कावध, चित्रकूट प्रसंग, रावणवध, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आप सभी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं वेट करूंगा, ठीक है, क्योंकि और भी बहुत सारे इसमें क्वेश्चन हैं जो कि आने वाले दिनों में हम आप लोगों को और भी टॉप लेवल के क्वेश्चन बताएंगे। लेकिन इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग को कमेंट में बताना है कि राम कथा का मार्मिक प्रसंग कौन है, ताड़कावध, चित्रकूट प्रसंग, रावणवध, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है?
कि ईश्वरीय प्रेम को शक्ति की संज्ञा किसने दी है? मनु ने, नारद ने, ब्रह्मा ने, गणेश ने। ठीक है, तो इन दोनों क्वेश्चन का जो आंसर है आप लोगों को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। ये आप चाहे गूगल से सर्च करिए या फिर कहीं से भी आपको नॉलेज है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में इन दोनों क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। फिलहाल अगर नहीं मालूम होगा तो मैं बता दूंगा, कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में पहले पूरे मैंने 25 क्वेश्चन इंक्लूडेड किए थे जो कि भक्ति काल से संबंधित है और ये टॉप लेवल के क्वेश्चन आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल। अगर आपका क्वेश्चन इसके अलावा कोई कमेंट है तो पूछिएगा बेशक, कमेंट सेक्शन आपके लिए खाली। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।